आप सबने इंटरनेट पे काभी ना कभी कुछ ऐसे कैर्स का पिक्चर तो जरूर देखा होगा, जिनका आइज का कालर डिपली ब्लू या फिर ग्रीन होता है, या फिर दोनों आइज का कालर ही डिफरेंड होता है, इसलिए इन सब कैर्स को देखने में बहुत ज़्यादा तो फिर चली, बीना केसी देर के ऐन वीडियो को स्टाट करते हो, जब किसी कैट का जन्म होता है, तब जन्म के समय से उसके आइज का कालर ब्लू होता है, या निग13illas तने आइज का कल्रीन फिर और नर्मलिंट इसलिए इसी वज़ास से 6 बाद से इनके आइज का कलर से यह तो यह उसकी जनेटीक के बजा से मैं या फिर इसके आईज का कलर जनेटीक की मिजए से चेंज हुआ है इसी इसकारण से के आघका कलर c pelo फिर ब्लू या फिर मिख्ट कालर का होता है अब मैं आपको कैट्स की आईज के बार में तीन फैसिनेटिंग फैक्ट बताता हूं नामबर बन हम सब बच्पन से सुनते आ रहे हैं कि कैट डार्कनेस में भी देख पाता है बाट ये टोटाली फॉल्स है कैट टोटाल डार्कनेस में नहीं देख पाता बाट ये लो लाइट में बहुत आच्छे से देख सकता है हमें देखने के लिए जितना लाइट की जरुरत होता है उसकी सिर्फ ओन सिक्स्ट लाइट में ही कैट सब कुछ आसान से देख पाता है कैट की कालर भी से लिमिटेड होता है जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना हम हम हुमेंस जैसे हुज अमाउंड में डिफरेंट कालर को डिडेक्ट कर पाते हैं Cat वैसे huge amount में different color को detect नहीं कर पाता। Cat कुछ limited color को ही detect कर पाता है। Scientist के according cat blue and yellow color को आसानी से detect कर पाता है। बाट ये red and green color को differentiate नहीं कर पाता। Number 3 Cats के आखों में जो vertical pupils होता है वो decoration के लिए नहीं होता। इस vertical pupils का कुछ special काम होता है। ये vertical से cats की pupils की size को fast change करने में help करता है। इसलिए cats low light में भी देख पाता है। आपको cats की eyes के बारे में ये knowledge कैसा लगा? Comment section में जोरूर बाताना। अगर आपको इस वीडियो से कुछ नया सेखने को मिला है तो वीडियो को like करना और चैनल को subscribe करके उस bell icon को दबा देना। आगले एक नई वीडियो के साथ आपसे फिर मुलाकत होगी। तब तक के लिए बाई बाई